हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे कि जो भी बच्चे जिनका कि Backpaper का एग्ज़ाम हुआ था, आईटीआई के जो भी छात्र थे जिनका रिजल्ट यहाँ पे 10 मार्च को जारी हुआ था, उनका जो मार्कशीट है वो यहाँ पे न्यू मार्कशीट जो वो download हो रहा है नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर हमारा जो मार्कशीट है वो पहले का ही मार्कशीट जो है यहाँ पर download हो रहा है, नया मार्कशीट जारी क्यों नहीं हुआ है। तो इस बारे में मैं बताऊंगा कब से आपका नया मार्कशीट जो है जारी होगा। तो वीडियो शुरू करने के पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि आपका जो एग्ज़ाम था 2014 से लेके 21 वाले जो भी बच्चे थे जिनको कि बैक था ईडी और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में, तो उनका जो यहाँ पे एग्ज़ाम जो वो फर, फरवरी मंथ में 2023 में कराया गया था, ठीक है, जिसका कि रिजल्ट 10 मार्च को जारी कर दिया गया था। लेकिन फिर भी आप लोग यहाँ पे जब आप लोग एनसीवीटी पोर्टल में माई प्रोफाइल में जब आप लोग यहाँ पे आके, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जो रिजल्ट होता है या मार्कशीट होता है या सर्टिफिकेट होता है उसको यहाँ पे download जो करते हैं वो आप यहाँ से खुद से कर सकते हैं। ट्रेनी प्रोफाइल में आके एन सी ट्रेनी में आना है, ट्रेनी प्रोफाइल में आना है, वहाँ पे आपसे कुछ डिटेल्स मांगे जाएंगे, उसको फिलअप करने के बाद आप इस तरह के पेज आपके सामने खुल जाएगा और यहाँ से आप लोग जो है अपना जो देख सकते हैं नीचे से प्रिंट कर सकते हैं अपना सर्टिफिकेट, और यहाँ पे कंसोल यहाँ पे मार्कशीट जो है वो भी यहाँ पे आप लोग प्रिंट कर सकते हैं, या फिर ईयर वाइज मार्कशीट आपको चाहिए होगा तो यहाँ से भी आप लोग download कर सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस है जो कि सारे बच्चों को पता ही होगा, जिनको नहीं पता वो जान ले। यहाँ से आप लोग ट्रेनी में आइएगा, ट्रेनी में आने के बाद ट्रेनी प्रोफाइल में जाइएगा, वहाँ पे लॉगिन करके आप खुद से यहाँ पे download कर सकते हैं। आपको अपने आईटीआई में जाके सर्टिफिकेट लेने की कोई ज़रूरत नहीं, आप यहाँ से खुद से कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी यहाँ पे download नहीं हो रहा है। जो नए बच्चे हैं जिनको कि बैक लग गया था उनके लिए मैं बता रहा हूँ, तो उनका जो यहाँ पे जो एडमिट कार्ड सॉरी मार्कशीट जो है वो कब से यहाँ पे download होगा, तो एक अप्रैल से download होगा, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए होम पेज पे जब हम लोग आएंगे एनसीवीटी वेबसाइट को होम पेज पे, तो यहाँ पे एक नोटिस जो जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि जो बच्चे जिनका कि रिजल्ट हाल ही में जारी हुआ है उनका जो मार्कशीट है या फिर फाइनल सर्टिफिकेट है या फिर उसका जो है कंसोलेटेड मार्कशीट जो आता है आपका फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों को मिला के, तो वो जो है आपका एक अप्रैल से यहाँ पे download होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी बच्चे परेशान थे उनको यहाँ पे घबराना नहीं है। अभी बहुत सारे बच्चे अभी जो है आपका पहले वाला जो आप लोग download कीजिएगा तो पहले वाला मार्कशीट ही आपको शो करेगा, ठीक है। इसलिए आपको घबराना नहीं है। एक अप्रैल के बाद आप लोग download कीजिएगा तो आराम से आपका जो है download हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं नोटिस। देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे आ रहा है अलर्ट सेक्शन में आप देखिएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा कि देखिए यहाँ रिजल्ट जो वो बोला गया है कि नवंबर में जो सप्लीमेंट्री हुआ था उसका अवेलेबल है, ठीक है, एनसीवीटी पोर्टल पे। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए एक अप्रैल 2004 ऑनवर्ड है ना, तो यहाँ पे फिर से आपको मैं दिखा देता हूँ एक अप्रैल 2004 से जो है आपका यहाँ सॉरी एक अप्रैल 2023 है ना, एक अप्रैल 2023 से आपका यहाँ पे जो मार्कशीट वगैरह है वो download होना शुरू होगा। नीचे आप लोग ध्यान से देखिएगा, लिखा हुआ आएगा, ठीक है। देखिए marksheet will be available downloading from one four two thousand thirteen onward, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक आपका कब से होगा, तो एक अप्रैल 2023 से आपका मार्कशीट जो है download होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी बच्चे यहाँ पे परेशान थे कि हमारा जो पहले वाला ही क्यों हमारा download हो रहा है, हम जबकि हम एग्ज़ाम दिए हैं और हमारा रिजल्ट भी आ गया है लेकिन मार्कशीट पहले वाला download हो रहा है, तो I hope उनका जो, जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो गया होगा। तो आप लोग एक अप्रैल के बाद ट्राई कीजिएगा, आपका मार्कशीट जो वो download हो जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा यदि कोई आपको प्रॉब्लम होता है तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। यदि आपको download करने नहीं आता है तो भी आप बताइएगा, मैं एक अलग सेपरेट वीडियो बता बना के उसमें बता दूंगा कैसे आपको download करना है, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।